कुछ ही दिनों में Shani और बृहस्पति वक्री हो जाएँगे। अप्रॉक्सीमेटली रफली 11 मई को, 11 मई 2020 को Shani वक्री हो रहे हैं एंड रफली 14 मई 2020 को बृहस्पति भी वक्री हो जाएँगे। वर्तमान में ये दोनों ग्रह मकर राशि में हैं और ये वक्री होकर पीछे आएँगे। वक्री एक्चुअली एक रिलेशनशिप है Planets का सूर्य के साथ। अगर हम अर्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें और हम हमारा जो ऑर्बिट है अराउंड the सन उसको देखें तो हम सर्कल के अंदर देखेंगे तो हमें सूर्य नजर आएगा एंड फिर हमें दो और Planets नजर आएँगे, वो है शुक्र और बुध। बुध नजर आएगा, शुक्र नजर आएगा, फिर हम हैं। ये जो दो Planets हैं इनका ऑर्बिट हमारे ऑर्बिट से कम है। हम 365 एंड वन क्वार्टर डेज में एक ऑर्बिट करते हैं और इनका जो ऑर्बिट टाइम है वो हमसे बहुत कम है। कम से कम बुध का तो हमसे बहुत कम है एंड इसलिए ये दो Planets इंफीरियर Planets कहते हैं, इनको हम इंफीरियर Planets कहते हैं, ये इंफीरियर Planets कहलाते हैं। अब हम सर्कल से बाहर हमारे पोजीशन से इस तरफ देखेंगे तो हमें Mangal, Brihaspati, Shani, Uranus, Neptune, Pluto ये सारे नजर आएँगे। ये सुपीरियर Planets कहलाते हैं क्योंकि इनका जो ऑर्बिट है वो हमसे काफी लंबा है। तो ये तो रहे सुपीरियर Planets और ये दो रहे इंफीरियर Planets. हमें इस वक्त मई 2020 में Shani और बृहस्पति ये दोनों सुपीरियर Planets हैं, इनके वक्री होने को देखना है और उसके रिजल्ट्स को समझना है।
इससे पहले कि हम ये देखें कि वक्री होता क्या है और वक्री का रिजल्ट कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसका क्या एक आउटवर्ड हम मैनिफेस्टेशन देखेंगे, ये सब समझने से पहले हमें एक महत्वपूर्ण बात समझनी होगी। अगर हम ये सोचेंगे कि ग्रह स्थिति ऐसी है इसलिए बाहर ऐसे परिणाम हैं, तो फिर हम अपने आप के साथ एक प्रकार का छलावा कर रहे हैं। हम कोई जिम्मेदारी नहीं ले रहे कि ग्रह स्थिति का जो परिणाम हुआ उस परिणाम में आप और हम कहां तक जिम्मेदार हैं, हम इस चीज को देख ही नहीं रहे। हमने इसको बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया। हमने तो सारा दोष ग्रहों पे डाल दिया कि ग्रह स्थिति ये है इसलिए ये परिणाम है, और अब वापस वक्री आएंगे ग्रह तो पता नहीं अब और कौन सा परिणाम होगा जिसका हमें कुछ पता ही नहीं है, हम आइडिया ही नहीं लगा पा रहे। हम एक चीज यही समझ लें, Astrology सिर्फ एक सब्जेक्ट ऑफ स्टडी नहीं है, ना ही Astrology सिर्फ एक साइंस है बाकी साइंसेस की तरह। Astrology एक स्पिरिचुअल साइंस है, और क्योंकि हम इंडिया में, कम से कम हमारे कंट्री में, इस विषय का एक बहुत महत्वपूर्ण रोल रहा है, ये अथर्ववेद से शुरू हो रहा है, इसलिए हमें इसके बारे में कोई भी कैजुअल बात करने से पहले हमें वो सोचना पड़ेगा कि एक्चुअली Astrology क्या चीज है और आज हम इसे क्या मान रहे हैं और इसको हमने कितना हल्का मान लिया। तो अब हम देखें कि Astrology वास्तव में क्या है और लोग क्या समझते हैं। लोग समझते हैं कि Astrology कोई ऐसी चीज है, आपने जिस पल जन्म लिया और इस वक्त जो ग्रह गोचर कर रहे हैं इनके ऊपर आपका हमारा कोई कंट्रोल नहीं है और इसलिए ये तो अपने मनमाने चाल चल रहे हैं और उसका एक परिणाम आ रहा है और हम उन परिणामों को रोकने में बिल्कुल भी सफल नहीं हो सकते क्योंकि वो क्या करेंगे कुछ पता ही नहीं। ऐसी स्थिति नहीं है। आप और हम उन विद्यार्थियों की तरह हैं जो विद्यार्जन करने कहीं जाते हैं। ग्रह स्थिति एग्जामिनेशन सिस्टम की तरह है। हमने कितना विद्यार्जन किया, हमने कितनी मेहनत करी और हमने क्या-क्या किया मेहनत के नाम पर, सीखने के नाम पर, उस चीज का सिस्टम ग्रह सिस्टम है। आज वो जो ग्रह सिस्टम हम देख रहे हैं वो केवल एक एग्जामिनेशन सिस्टम की तरह आया और वो जो भी ग्रह स्थितियां थी हमारे लिए वो एक पेपर बनकर आया जिसमें हम फेल हुए या पास हुए, वो जो भी हुए वो अपनी जगह है। उस सिस्टम का परिणाम फिर हमने देखा बाह्य परिस्थितियों के रूप में। जैसे एक विद्यार्थी विद्यार्जन करने जाता है तो निश्चित रूप से उसको एक परीक्षा का सामना करना पड़ता है और फिर उस परीक्षा का एक परिणाम भी होता है। अब विद्यार्थी, परीक्षा सिस्टम, एग्जामिनेशन सिस्टम, उस एग्जामिनेशन का रिजल्ट और फिर इस विद्यार्थी के माँ-बाप, ये चार चीजें हो गई। विद्यार्थी, एग्जामिनेशन सिस्टम, रिजल्ट एंड फिर विद्यार्थी के पेरेंट्स। अब हम इस रिश्ते को ग्रहों के संदर्भ में देखते हैं। आप और हम वो विद्यार्थी हैं और हमने जो भी सीखा इस एग्जामिनेशन हॉल में, हमने संसार में आके हमने जो भी सीखा, हम उसकी परीक्षाओं में अपीयर होते रहते हैं। तो वो जो ग्रह स्थिति दिख रही है वो हमारा एग्जामिनेशन है। हमने अभी तक क्या सीखा, हमने क्या किया, अब हम पेपर दे रहे हैं। हमने जो भी सीखा होगा उसके आधार पर उस एग्जामिनेशन सिस्टम, जब वो पेपर आएगा हमारे ऊपर, ग्रह स्थिति हम देख रहे हैं, तो उसका परिणाम हम देखेंगे बाह्य परिस्थितियों के रूप में। वो रिपोर्ट कार्ड है। वो जो बाह्य परिस्थितियां हैं वो हमारा, आपका हमारा रिपोर्ट कार्ड है जो कि प्रकृति को पेश किया जाएगा, क्योंकि आप और हम प्रकृति के संतान हैं। वही जल, वही वायु, वही अग्नि, वही पृथ्वी, वही आकाश, ये हम हैं। हम उस नेचर की संतान हैं। नेचर को रिपोर्ट कार्ड दिया जा रहा है आपके हमारे बारे में कि हम यहां पर आकर क्या कर रहे हैं। इसलिए ग्रह नहीं है जो करा रहे हैं। ये तो वही वाली बात है कि रिजल्ट खराब आया तो माँ-बाप आकर एग्जामिनेशन सिस्टम को कोसते हैं कि सिस्टम खराब है। विद्यार्थी अलग बैठकर एग्जामिनेशन सिस्टम को और पेपर को कोसता है, आउट ऑफ सिलेबस आया साहब, पेपर बड़ा कठिन था, आउट ऑफ सिलेबस आया, पता नहीं कहां से पूछ लिया। वो जिम्मेदारी नहीं लेते कि हमने मेहनत नहीं करी, हमने पढ़ाई नहीं करी, इस चीज की वो जिम्मेदारी नहीं लेंगे। वो तो एग्जामिनेशन सिस्टम को कोसेंगे, फिर वो टीचर के मार्किंग को कोसेंगे, वो रिजल्ट को कोसेंगे, कहेंगे आउट ऑफ सिलेबस है, ये है, वो है, पर कभी जिम्मेदारी नहीं लेंगे कि हमने मेहनत नहीं की थी।
आज आप और हम उन विद्यार्थियों की तरह अगर यही कहते रहेंगे कि ग्रह स्थिति ऐसी थी इसलिए ऐसा परिणाम बाहर दिख गया, तो हम हम जिम्मेदार विद्यार्थियों की तरह पेश नहीं आ रहे। और हमें ये ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारा रिपोर्ट कार्ड और किसी को नहीं, हमारी जो माँ है प्रकृति, उसको प्रस्तुत किया जाएगा। एक अच्छा टीचर क्या करता है? अगर विद्यार्थी फेल हो जाता है, एक अच्छे एग्जामिनेशन सिस्टम के पैरामीटर्स क्या हैं? एक मेन एग्जाम होता है, बच्चा मेन एग्जाम में अगर फेल हो गया, उसकी उसके परफॉर्मेंस में कमी रह गई, तो एक सप्लीमेंट्री का प्रावधान होता है। रिपोर्ट कार्ड तो आ गया, हमने देख लिया कि हम कितने प्रिपेयर्ड थे और हमने क्या किया, रिपोर्ट कार्ड तो हमारा आ गया। अब जब ग्रह वक्री स्थिति में आएंगे तो हमें सप्लीमेंट्री का मौका दिया जाएगा। उस सप्लीमेंट्री में रिपोर्ट कार्ड आ गया, हमने अपना रिजल्ट देख लिया, उसके बाद हमने क्या तैयारी करी, इस अंतराल में रिपोर्ट के आने के बाद बाह्य परिस्थितियां आ गई, हमने रिपोर्ट देख लिया हमारे परफॉर्मेंस का, अब हमने क्या किया, हमने कितनी तैयारी करी, इसके ऊपर वक्री ग्रह हमें पुनः एक रिपोर्ट कार्ड प्रस्तुत करेंगे। हम अगली वीडियो में देखते हैं कि वक्री है क्या एंड क्या रिजल्ट्स पॉसिबल हैं हमारे लिए।